पटना जीले के मनेर परखंड छेतर में जीला परशाशन के आदेश के बाद चलाया गया अतिकर्मन हटाओ अभियाद पिछले कई सालों से सरकारी जमीन पर कबजा किये हुए थे अतिकर्मन कारी लोग बताते चले कि मनेर परखंड अंतरकत मनेर नगर पंचायत वाड नमबर 11 एम ग्यासपूर पंचायत के अहियापूर गाओ में अतिकर्मन कारी द्वारा पिछले पांस साल से सरकारी सडक और जमीन पर अतिकर्मन कर कबजा जमाए हुए थे जिसका सरकारी प्लाट नमबर 25 अठायस है जिसे अतिकर्मन पर चिन लगा दिया गया था वही कारे अले अंचरादिकारी मनेर के पत रंक 855 के पत्र जारी हो चुके हैं गोर्टलब है कि इससे पहले भी फोर्स की मांगी गई थी लेकिन फोर्स नहीं रहने के कारण अतिकर्मन नहीं हट पाया था पिछले चार बार पत्र वर्ये अतिकारी से अवगत कर आया था जवाब देर से मिलने की वजह से इतनी देर हुई वही अतिकर्मन हटाने को लेकर आम जनता कई बार अंजलादी कारी से शिकायत करते रहे हाला कि देर से ही सही आज मनेर के दो छेतरों में कई सालों से अतिकर्मन के सरकारी जमीन पर जिला परशाशन का हतोरा चल ही गया हाला कि विधी, विवस्था और शांती पूर्ण बनाने को लेकर जीले में भारी संक्या में पुलिस बल तैनात की गई थी सभी कारिये शांती पूर्ण तरीके से संपन हुआ वही मनेर अंचला दिकाली संची कुमार जहां ने बताया कि जीलप पडशाशन एवं अनुमंडल पदा दिकाली के निर्देश पर सरकारी जमीन पर कबजा करके अतिकर्मन किये मकान एवं दिवाल को तोड़ा गया साथी अंचल जमीन सिन आपी इस पस्ट करते हुए उक्तिस्थल पर अतिकर्मन पहले से चिनित किया गया था जिसका अतिकर्मन वाद संख्या 10-17 है साथ ही उनों ने यह भी बताया कि मनेर नगर पंचायत के वाड नमबर 11 एमम ग्यासपुर पंचायत के अहिया पुर गाउं में भी सरकारी जमीन पर बनाए दुकान को भी तोड़ा गया और सबी लोगों को सक्त आदेश दिया गया कि अगली बार सरकारी जमीन पर अतिकर्मन किया गया तो सक्त कानूनी कारवाही की जाएगी और उनोंने कहा कि आज का अतिकर्मन अभियान शांती पूर्णे तरीके से संपन हुआ झाल झाल